तमिलनाजू की कन्या कुमारी से कॉंग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा का आज चौता दिने इस वीच राहूल गांदी की टीशेट को लेकर विवाद हो गया है बीचेपी ने अपने ओफिशल ट्वीटर अकाउंट से राहूल गांदी की टस्वीर को शेयर किया जिसमें वो टीशेट पहने दिखाई दे रहे हैं बीजेपी के मताफिक राहूल गानी ने 41,000 रुपए की टीशक पहनी हुई है बीजेपी ने इस तस्वीर को शेयर करते हुए लिखा भारत देखो बीजेपी के स्ट्वीट के बाद कॉंग्रेस में पलटवार करते हुए का अरे घवरा गए क्या भारत जोड़ो यात्रा में उम्रे जन से लाग को देखकर मुद्धी की बात करो बिरुसकारियों महेंगाई पर बोलो बाकी कपरों पर चर्चा करनी है तो मोदी जी के 10 लाग की सूट और एक लाग पांच हजार के चश्मे तक बात चाहेगी बताओ करनी है बीजेबी देश भर में गणीश विसर्जन के दौरान काफी उत्सा दिका इस बीच गणपती की प्रतीमा विसर्जन के दौरान देश के कई हिस्सों में हाथसी भी हुए बीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक गणीश विसर्जन के दौरान हरियाना और उत्तर प्रदीश में अलग-लग जगाओं पर हुए हाथसों में 15 लोगों की जान चली गई है वहीं डूबने के बाद कई लोगों का रेस्क्यू किया गया टाटा ग्रोप भारत में एक Electronics Manufacturing Joint Venture इस्थापित करने के लिए एपल इंके ताइवानी सप्लायर विस्ट्रॉन कॉर्प के साथ बाचीत कर रहा है यह Joint Venture भारत में iPhone असेंबल करेगा टाटा इसके जरीए Technology Manufacturing में एक ताकत बनना चाहता है यदि यह डील सफल होती है तो यह टाटा को iPhone मनाने वाली पहली भारती कंपनी बना देगा अभी भारत और चीन में विस्ट्रॉन और फॉक्सवान iPhone असेंबल करती है प्रधामंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो काउंफरेंसिंग के माध्यम से कींद्र राज्य विज्ञान सम्मिलन का उत्खाटन किया दो दिवसी एक कॉंक्लेव का आयूजन साइंस सिटी एंदरबाद में किया ज़ा रहा है इसमें स्टी आई विजन 2047 सहित विविन विशेगत शेत्रों पर सत्र शामिल होंगे पिछले 24 खंटे में कोरोना वारस संक्रमन के 5549 मामले सामनी आये हैं जिसके बाद कुल मामले बढ़कर 4,44,90,283 हो गए केंडरी स्वास्त मंतराले ने शनिवा को बताया कि देश में कोविन 19 के उपचारादी मरेसों की संक्या घटकर 48,850 रह गए है